यूपी के महोबा में महाकौशल एक्सप्रेस हादसे की शिकार। महोबा रेल हादसे की जांच ATS करेगी। क्या महाकौशल एक्सप्रेस हादसे के पीछे भी साजिश है?
ATS भी हमारी पहुंची हुई है, रेल के पुलिसकर्मी भी हैं, उन लोगों से भी बात करके क्या वहां पे हादसे का कारण है।
बार बार रेल हादसों में आतंकी हाथ होने का खुलासा।
महोबा से निकली थी तो इसके पीछे के आठ डिब्बे डिरेल हुए हैं।
कानपुर हो या उज्जैन, रेल हादसों में आतंक का हाथ। क्या आतंकियों ने हमले का नया तरीका ढूंढ लिया है? ट्रेन से टेरर फैलाने की आतंकी साजिश। उत्तर प्रदेश के महोबा में महाकौशल एक्सप्रेस कल रात हादसे का शिकार हुई। ताजा अपडेट इसमें यह है कि महोबा ट्रेन हादसे की जांच ATS कर रही है। ATS की टीम मौके पर पहुंच चुकी है। सीएम योगी आदित्यनाथ ने स्वास्थ्य मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह को मौके पर जाने के लिए कहा है। कल रात दो बजकर बीस मिनट का वक्त था जब जबलपुर से हजरत निजामुद्दीन जा रही महाकौशल एक्सप्रेस की आठ बोगियां यूपी के महोबा स्टेशन के पास पटरी से उतर गईं, डीरेल हो गईं। हादसा होने की पुष्टि हो चुकी है। हालांकि मौके पर इस वक्त जी मीडिया के रिपोर्टर मौजूद नहीं है। अपुष्ट खबरों के मुताबिक हादसे में बासठ लोग घायल हुए हैं। मौके पर मौजूद गवाह हादसे की जानकारी दे रहे हैं। जो कोच पटरी से उतरी है उनमें से चार एसी कोचेस हैं, जबकि एक स्लीपर कोच है। इसके अलावा दो जनरल कोच और एक गार्ड कोच भी पटरी से उतरी है। फिलहाल बोगियों को तोड़कर रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है। तस्वीरें आपके सामने हैं, ये तस्वीरें एकदम सही हैं। ये तस्वीरें हमें न्यूज एजेंसी ए एन आई के जरिए मिली हैं और किसी तरह की इनसे छेड़छाड़ नहीं की गई है। इसे आप तकनीकी तौर पर सही मान सकते हैं।
कोई भी हादसा हो वो दुर्भाग्यपूर्ण होता है और इस पर चिंता है राज्य सरकार को है, और इसीलिए आदरणीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने मुझे आदेश दिया है स्वास्थ्य मंत्री के रूप में और केंद्रीय मंत्री के रूप में कि मैं वहां पे महोबा जाऊं, जिसके लिए मैं अभी प्रस्थान कर रहा हूं हेलीकॉप्टर से, और वहां पे जाके जो घायल हुए हैं, जो उन लोग का स्वास्थ्य की चिंता करना, और साथ ही साथ उसमें ATS भी हमारी पहुंची हुई है, रेल के पुलिसकर्मी भी हैं, उन लोगों से भी बात करके क्या वहां पे हादसे का कारण है उनका सब जायजा लेते हुए मुख्यमंत्री जी को अवगत करवाऊंगा, और जो भी मुआवजा राज्य सरकार की तरफ से होएगा वो भी मुख्यमंत्री जी के आदेश पे वहां पे उसका वितरण करेंगे, उसका अनाउंस करेंगे।
आखिर क्यों महोबा ट्रेन हादसे की जांच ATS को दी गई है? क्या महोबा हादसे के पीछे आतंकी साजिश की भी आशंका है? ये सवाल क्यों उठ रहा है, ये हम आपको बताते हैं। दरअसल हाल ही में उत्तर प्रदेश में जो ट्रेन हादसे हुए उनके पीछे आतंकी साजिश का शक जताया गया। कानपुर में इंदौर पटना एक्सप्रेस हादसे की जांच फिलहाल एन आई ए के पास है। फिर कानपुर ट्रेन हादसा I S I के हाथ होने का शक है और इसकी भी जांच जारी है। ट्रेन हादसे के पीछे आतंकी शमशुल होदा का हाथ होने का शक है। उज्जैन ट्रेन ब्लास्ट, इसमें भी आतंकी साजिश का शक, जांच एन आई ए के पास है। मोतीहारी में रेल ट्रैक पर बम रखा गया, हालांकि साजिश नाकाम रही, ये राहत की बात थी। पी एम मोदी ने भी रेल हादसों में आतंकी हाथ होने का शक जताया था। लखनऊ में मारा गया सैफुल्ला भी ट्रेन में धमाके की फिराक में था।
एकदम ट्रेन पलटी तो सभी चिल्लाने लगे, तो हम भी चिल्लाए। अब देखा फिर ट्रेन पलटा हुआ है, तो हम फिर उठे और फिर सारे लोगों ने मदद की हमारी, शीशे वगैरह तोड़ के खिड़कियों के और फिर निकाले सभी।
अच्छा, कौन कितने डिब्बे हैं पलटे हुए हैं?
ये तीन चार डब्बे हुए हैं, चार एसी कोच हुए,
चार एसी कोच और दो जनरल।
दो जनरल।
दो बजकर बीस मिनट पर आ, ये एक ट्रेन हादसा हुआ है उत्तर प्रदेश के महोबा के पास। जब ये महोबा और कुल पहाड़ के बीच सेक्शन में थी, महोबा से निकली थी, तो इसके पीछे के आठ डिब्बे डिरेल हुए हैं। ये आठ डिब्बों में एक guard cum luggage coach, S L R coach, दो ऑर्डिनरी सेकंड क्लास कोच, चार A C classes coaches, total तेईस कोचेस की ये गाड़ी है। पीछे के आठ कोच प्रभावित हुए हैं। इसमें से दो डिब्बे जो है थोड़े से पलटे भी हैं।
तो कुछ तस्वीरें इस वक्त हम आपको दिखा रहे हैं। ये महोबा जहां पर महाकौशल एक्सप्रेस डीरेल हुई है, आठ डिब्बे पटरी से उतर गए हैं। ये स्पॉट की पिक्चर्स इस वक्त हैं।
तकरीबन चार बजे के आसपास इंफॉर्मेशन मिली थी और वो भी हमें दिल्ली में D G N D R F Shri R K Pasinda के निर्देश पे ये जानकारी मिली कि यहाँ पे एक डिरेल हुई है ट्रेन। आ, उसके बाद लखनऊ जो कि सबसे क्लोजेस्ट है इस एरिया में, तो हमारी टीम वहाँ से निकली है करीब सवा चार बजे और आ, उसके बाद जो भी टाइम लगा और रास्ते में, लखनऊ यहाँ से काफ़ी दूर है। अभी यहाँ पे आने के बाद हमने देखा तो अभी सर्च, हम फाइनल सर्च एक कर रहे हैं, जिसमें वैसे तो किसी के फंसे होने की संभावना नहीं है, बट ये है कि कुछ सामान मिला है कि जिस कुछ मोबाइल और बैग वगैरह मिले हैं, पर्सनल बिलोंगिंग्स, उसकी एक सीजर रिपोर्ट बना के अभी हम कंसर्न सिविल एडमिनिस्ट्रेशन को हैंड ओवर कर देंगे।
सर, कैजुअलिटी जैसी कोई अभी
अभी इस समय एज ऑफ now casualties या ट्रैप होने की संभावनाएं नहीं हैं, ठीक है, बट फिर भी हम अपने जो हाई सोफिस्टिकेटेड इक्विपमेंट्स हैं like locating camera and all, तो उसकी मदद से हम कोशिश कर रहे हैं कि अगर कोई इस तरह की संभावना है तो हम निकाल सकें, बट ओवरऑल अभी इस तरह कोई संभावना नज़र नहीं आ रही है। ठीक है।